हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे इंडियन Navy एसएसआर और AA के लिए साइंस के प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री को। और आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा Metals and non metals. इस टॉपिक के जैसे ही कंप्लीट होता है यह टॉपिक, इसके बाद आपके जो चैप्टर स्टार्ट होंगे उसका नाम होगा यूनिट एंड डायमेंशन, और उसमें उसके बाद आपको फिजिक्स के कुछ रेगुलर टॉपिक्स, एक दो टॉपिक्स करवाएंगे, फिर आपको हम केमिस्ट्री के बचे हुए कुछ टॉपिक्स को स्टार्ट करेंगे। तो इसी तरह कंबाइंड आपका लेक्चर चलता रहेगा, सो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, जो भी आपको प्रॉब्लम होता है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और हमें आप जरूर पूछिएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको सारे वीडियोज़ आपको देंगे, सभी वीडियोज़ के जिसके रीजन्स जानने हैं आपको वो रीजन्स हम बताते चलेंगे, ताकि क्या हो आपको सॉल्यूशंस भी अच्छे से याद रहे रीजन्स के साथ साथ, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियोज़ को, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और बच्चे आपको बता दें कि आप बस हमें सपोर्ट कीजिए, आप जितना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, जितना ज़्यादा आपका रिस्पांस आता है, उतना जल्दी से जल्दी हम आपके सिलेबस को कवर करेंगे और आपके एक अच्छे से अच्छे कंटेंट को आपको प्रोवाइड कराएंगे। पैरेलली मैथ्स के क्लास भी चल रहे हैं, तो आप मैथ्स के क्लास को भी जाकर जरूर देखें, ठीक है। चलिए, लगभग हमने वहाँ पे फोर्टीन लेक्चर्स अभी तक आपके प्रैक्टिस सेट्स दे चुके हैं सभी चैप्टर्स से रिलेटेड, और आने वाले समय में और भी आपके जो बचे हुए चैप्टर्स हैं वो भी आपको डाले जाएंगे, ठीक है। अभी क्वालिटी इक्वेशन स्टार्ट हुआ है और क्वालिटी इक्वेशन का एक लेक्चर दे चुके हैं, और आने वाले समय में और भी क्वालिटी इक्वेशन के लेक्चर देंगे। और कहें आपको सारे आपके जो चैप्टर्स हैं उनके सारे आपके टॉपिक्स और कंसेप्ट हम आपको क्वेश्चंस के थ्रू सिखा देंगे। और आपके पास जो भी बुक्स है आप उसे बनाइए, और जो भी डाउट होते हैं आप Telegram Channel पे मैसेज कीजिए, फोटो खींच कर भेजिए, हम आपको डाउट सेशन में वो भी कंप्लीट करवा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियोज़ को। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन आज का, the non metals which is liquid at room temperature. आपको बताना है कि वैसे नॉन मेटल गैर धातु जो क्या होते हैं कमरे में ताप, कमरे के तापमान पर तरल होते हैं, यानी क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं, ठीक है। तो ये बहुत कॉमनली क्वेश्चन है, बहुत कॉमनली फ्रिक्वेंटली क्वेश्चन पूछे जाने वाले क्वेश्चन में से आते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि ब्रोमीन क्या होता है, ब्रोमीन आपका इसका आंसर होगा, यानी ब्रोमीन क्या है, ब्रोमीन एक ऐसा नॉन मेटल है, ब्रोमीन एक ऐसा नॉन मेटल्स है, ठीक है, जो कि क्या होता है आपका लिक्विड होता है। कहाँ पे होता है, लिक्विड होता है, कहाँ पे बच्चे, रूम टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर पे। तो ब्रोमीन एक ऐसा नॉन मेटल है, नॉन मेटल्स है जो कि क्या होता है, लिक्विड होता है आपके रूम टेम्परेचर पे, यानी आपके क्या है तो आपके कमरे के तापमान पर क्या होता है, तरल होता है, ठीक है, लिक्विड होता है। देखिए तो यहाँ पे हम आपको बता देंगे कि ये एक नॉन मेटल है, यह कहाँ है, ये एक नॉन मेटल है। आपके कुछ मेटल्स भी होते हैं जो कि क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं आपके रूम टेम्परेचर पे। तो जस्ट आपके आने वाले क्वेश्चंस में हम आपको बताएंगे कि कौन से ऐसे मेटल्स हैं जो कि क्या है, लिक्विड होते हैं आपके रूम टेम्परेचर पे। तो याद रखिएगा ये आपका नॉन नॉन मेटल है, क्या है, नॉन मेटल्स है, कैसा है आपका, नॉन मेटल्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The number of protons in an atom of an element A is nineteen. आपके जो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं किसी एलिमेंट ए में वो कितने हैं, नाइनटीन है। Then the number of electrons in its ion A plus. तो आपको बताना है कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे उसके आयन ए प्लस में, ठीक है। ये कोई एलिमेंट है जिसमें क्या है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो है उसकी संख्या कितना है, उन्नीस है। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स की संख्या उन्नीस है, तो आपको बताना है कि ए प्लस में, इसमें ए प्लस में आपका इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कितनी होगी, इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कितनी होगी, ठीक है।
तो जैसा कि आपको पता है, आपको कोई भी न्यूट्रल एटम में, यहाँ पे हम लिखते हैं इन, यहाँ पे इन एनी, आप कंसेप्ट को सीखते चलिएगा क्योंकि ये एक आपको पर्टिकुलर क्वेश्चंस बताया जा रहा है आपको एग्जामिनेशन में। ऐसे कोई डिफरेंट क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं, एक जगह पे बी दे देगा या फिर कोई एलिमेंट ही दे देगा और उसका पूछ लेगा, ठीक है। तो आपको कंसेप्ट सीखना है ताकि क्या हो आप उसको अच्छे से इंप्लीमेंट कर सके। तो लिखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हम इन एनी, आपके क्या in any neutral, neutral element, किसी न्यूट्रल एलिमेंट में, ठीक है। अब न्यूट्रल एलिमेंट कहने का मतलब जिसके पास कोई चार्ज नहीं हो, तो इस ए के पास कोई चार्ज है यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे जीरो चार्ज है, तो इसको क्या कहेंगे हम, न्यूट्रल एलिमेंट कहेंगे। तो किसी भी न्यूट्रल एलिमेंट में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर होते हैं। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के बराबर होते हैं। तो आपसे अगर पूछा जाता है कि ए में अगर प्रोटॉन्स 19 है तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स कितना होगा, तो ये भी कितना होगा बच्चे आपका 19 होगा, ये भी कितना होगा 19 होगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं पूछा गया है, यहाँ पे आपको पूछा गया है कि ए प्लस में, कहाँ पे ए प्लस में हमारा आपका कितना इलेक्ट्रॉन्स होगा, ठीक है। तो देखिए जब भी याद रखिएगा कि ए में प्लस चार्ज है, यानी प्लस चार्ज कब आता है, प्लस चार्ज तभी आता है बच्चे जब हमारा एक इलेक्ट्रॉन्स का लॉस होता है। इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होता है तो निगेटिव चार्ज जैसे ही हटेगा, निगेटिव चार्ज जैसे ही हटेगा तो क्या होगा आपका वहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। क्यों? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन्स का हमारा लॉस हो गया, ठीक है। तो हमारे पास अगर ये सिंपली ए रहता तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते इसमें 19 होते, लेकिन यहाँ पे ए प्लस है तो ए प्लस है कहने का मतलब एक इलेक्ट्रॉन्स गायब हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स इसमें से लॉस हुआ है। तो अब हमारे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अब कितना हो जाएगा, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाएगा, पहले 19 था और एक प्लस चार्ज है तो यानी एक हमारा इलेक्ट्रॉन्स लॉस हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स क्या हुआ है निकला है, तो उसमें से एक घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा आपका 18 हो जाएगा। तो इसमें अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना बच जाएगा आपका, यहाँ पे आपका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 18 बच जाएगा, ठीक है। आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। अगर वहीं पे एक जगह पे टू प्लस रहता तो कितना हो जाता है, इसमें से टू घटाते तो आंसर कितना आता, सेवनटीन हो जाता, ठीक है। लेकिन आपको ऐसा नहीं है, अगर हो सकता है आपको क्वेश्चंस आने वाले समय में क्वेश्चंस में आपको ए माइनस दे दिया जाता है, तो माइनस कब आएगा, जब एक इलेक्ट्रॉन्स आपके पास आएगा, एक इलेक्ट्रॉन्स आपके पास आएगा। तो माइनस क्यों आता है, माइनस का मतलब, माइनस मतलब इलेक्ट्रॉन्स, आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन्स को निगेटिवली चार्ज माना गया है, तो निगेटिवली चार्ज माना गया है तो निगेटिव चार्ज आएगा तभी तो माइनस आएगा ना। तो इसका आंसर जब भी यहाँ पे माइनस रहेगा तो अब आपसे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछता तो आप क्या करते, पहले से उन्नीस था और एक आया आपके पास तो एक इसमें ऐड कर देते हैं तो कितना हो जाता है आपका बीस इलेक्ट्रॉन्स हो जाता, समझ रहे हैं। तो ये आपको इसमें कंसेप्ट देखा जाता है, सारी चीज़ आपको समझ में आ चुका है, कोई प्रॉब्लम होगा तो आप हमें जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, bauxite is an ore of, bauxite जो होता है वो किस आपके, आपके एलिमेंट का ओर है, किस एलिमेंट का ये ओर है बॉक्साइट, ठीक है। तो याद रखिएगा बॉक्साइट जो होता है, बॉक्साइट होता है ये आपका एल्युमिनियम का ओर है, ये सभी आपको याद करने वाली चीज़ें हैं, ठीक है। बॉक्साइट आपका एल्युमिनियम का ओर है, ठीक है। Bauxite is ore of aluminium, किसका ओर है, एक सेकेंड, एल्युमिनियम का ओर है। और आपको बता दें कि बॉक्साइट का जो फार्मूला होता है, बॉक्साइट का जो केमिकल फार्मूला होता है वो क्या होता है, वो होता है आपका A L two O three dot two H two O, A L two O three dot two H two O. और ये जो टू एच टू ओ होता है इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं water of crystallization, water of crystallization, ठीक है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। तो आपको जब भी पूछा जाए कि आपके बॉक्साइट में कितने वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होते हैं तो आप लिखिएगा सिंपली कितने, टू होते हैं, क्योंकि यहाँ पे टू एच टू है।
तो ये क्या हो गया आपके एल्युमिनियम के ओर हो गए आपके बॉक्साइट, और बॉक्साइट का जो केमिकल फार्मूला होगा वो होगा A L two O three dot two S two O, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the metals which is liquid at room temperature. अब देखिए यहाँ पे बहुत बड़ी बात कही है, यहाँ पे बहुत बढ़िया बात कहा गया है कि मेटल्स, आपको बताना है कि कौन सा मेटल्स है जो कि क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं एट रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। तो यहाँ पे मेटल का बात कही जा रही है, तो पिछले वाले में जो हमने ब्रोमीन के बारे में सीखा था तो वो नॉन मेटल्स था, कन्फ्यूजन आपको नहीं हो इसके कारण आपको अच्छे से बता दें कि ब्रोमीन जो है वो नॉन मेटल्स था और ये मेटल्स है। तो कौन सा ऐसा मेटल है जो कि लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, तो उसका नाम होता है मरकरी। क्या होता है मरकरी, एम ई आर, क्या होता है M E R C U R Y. Mercury एक ऐसा क्या है, मेटल है, एक ऐसा मेटल है जो कि क्या होता है आपका, क्या होता है बच्चे, ये आपका होता है लिक्विड, क्या होता है liquid, L I Q U I D, liquid होता है कहाँ पे आपका, एट रूम टेम्परेचर। मरकरी एक मेटल है जो कि क्या होता है आपका लिक्विड होता है कहाँ पे, एट रूम टेम्परेचर पे, ठीक है। मरकरी एक मेटल है जो कि क्या होता है, ये आपका तरल होता है, क्या होता है, तरल होता है कहाँ पे, एट रूम टेम्परेचर, समझ रहे हैं। तो ये याद रखिएगा आपको, वहाँ पे नॉन मेटल्स था, ब्रोमीन नॉन मेटल है जो कि लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, और मरकरी ऐसा मेटल है जो कि क्या होता है, लिक्विड होता है एट रूम टेम्परेचर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, this sulphide ore are converted into oxide by heating strongly in presence of excess air, this process is known as. कहा जा रहा है कि सल्फाइड को, सल्फाइड ओर को, सल्फाइड के ओर को कन्वर्ट किया जाता है उसके ऑक्साइड में, सल्फाइड के ओर को कन्वर्ट किया जाता है उसके ऑक्साइड में by heating strongly in presence of excess air, यानी एक्सेस एयर के प्रेजेंस में उसको हीट किया जाता है। सल्फाइड को जब एक्सेस एयर के प्रेजेंस में हीट करते हैं, देखिए सल्फाइड को, ठीक है, सल्फाइड को क्या करते हैं, एक्सेस एयर के प्रेजेंस में, यहाँ पे लिखेंगे एक्सेस एयर के प्रेजेंस में जब हीट करते हैं तो वो कैसा चेंज होता है, वो आपको ऑक्साइड में बदल जाता है। तो इस ऑक्साइड में बदल जाने के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस प्रोसेस का नाम क्या होता है, तो याद रखिएगा इस प्रोसेस का नाम होता है बच्चे आपका रोस्टिंग। क्या होता है, रोस्टिंग, ठीक है, रोस्टिंग। रोस्टिंग ऐसा प्रोसेस है, यहाँ पे लिखेंगे हम roasting, R O S T I N G. Roasting ऐसा प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस में हम सल्फाइड क्या करते हैं, सल्फाइड ओर को स्ट्रांगली हीट करते हैं in presence of air, air के प्रेजेंस में सल्फाइड ओर को स्ट्रांगली हीट करते हैं और ये कन्वर्ट हो जाता है मेटल के ऑक्साइड में, और इस पूरे प्रोसेस को हम रोस्टिंग का नाम देते हैं, ठीक है। तो ये आपको ऐसे भी आपको डिफिनेशन छोटे मोटे पूछ दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए ये कुछ आपके पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, किसी प्रकार का प्रॉब्लम होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, और आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करते हैं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा इस पर लाइक्स दिलवाते हैं और व्यूज़ दिलवाते हैं, उतना हम आपको आने वाले समय में और जल्दी जल्दी आपको वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे और आपके क्वेश्चंस के अमाउंट को भी बढ़ाएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. तब तक के लिए बाय बाय।